लेकिन लेकिन ये ठंडा करने का मतलब क्या होता है? ठंडा करने का मतलब क्या होता है? ये किस, क्या क्या भाषा शैली है ये?
नहीं, मैं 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 देखिए ठंड
नीतीश जी भी अपनी भाषा शैली में आप देखिए किस तरह पे, किस स्तर पर आ गए वो। ये ठंडा ही करने का मतलब क्या है?
देखिए नीतीश जी असफलताओं के बोझ के तले दब गए हैं, गलत लोगों से घिरे हुए हैं और इसके कारण आपा खो देते हैं, असफलता और गलत लोगों से घिरे रहने के कारण, और इस प्रकार का अमर्यादित, निर्दयी और असंवेदनशील बयान दे रहे हैं।
एक सवाल एक सवाल। आपने इससे पहले नीतीश को इतना इतना गुस्से में, इतना गुस्से में लाल और इस भाषा शैली में आपने पहले कभी देखा है? मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ क्योंकि आपने लंबे अरसे तक नीतीश बाबू के साथ काम किया।
देखिए देखिए मैं एक चीज जरूर कहना चाहूंगा कि जब भी इस प्रकार की विधि व्यवस्था से लेकर शराबबंदी पर या शराबबंदी हुआ है, उसमें जो असफलता है या जो इस प्रकार की दुख भरी घटनाएं होती थी, लोगों की मौत होती थी, तो हम लोग सरकार में थे उस समय भी उनको कहते थे कि इस पे रोक लगाइए, इसको गंभीरता से लीजिए, लेकिन वह किसी की बात सुनते कहाँ थे। गंभीरता से नहीं लेने के कारण, bjp की बातों को, सलाह को न मानने के कारण यह नीति इतनी असफल होती चली गई। और इधर के वर्षों में जब से यह नीति आई है उस समय से सैकड़ों घटनाएं घटी और बिहार के हजारों लोगों की मौत हो गई।
लेकिन अब तो अब तो अब तो अब तो ऐसा लग रहा है कि वो हो सकता है तेजस्वी यादव के लिए सब कुछ छोड़ जाए, सब कुछ छोड़ दे।
और इस मौत के जिम्मेदार अगर कोई है तो वह नीतीश कुमार जी है।
2025 के आसपास ऐसी बड़ी सुखबुगाहट है, इस पर आप क्या कहना चाहते हैं?
देखिए देखिए आज इस दुख की घड़ी में मैं उस प्रकार के किसी बात का मैं बयान, आपके सवाल का मैं जवाब नहीं देना चाहता।
जी
मैं यह सवाल आज छोड़कर जाता हूं, किस दिन इस पर मैं बात करूंगा।
जी जी।
इस दुख की घड़ी में हम उस परिवार के साथ हैं जिन्होंने अपना परिवार खोया है, और नीतीश जी, नीतीश जी को माफी मांगनी चाहिए इतने घिनौने बयान के कारण और असफलता के कारण जो आज हजारों लोगों की मौत हो गई है।
बहुत बड़ी बात आप कह रहे हैं, नीतीश कुमार को माफी मांगनी चाहिए जो उन्होंने हल्का बयान दिया है, और आपकी भावनाओं का मैं सम्मान करता हूं Nityanand Rai, आपकी भावनाओं का मैं सम्मान करता हूं कि आज राजनीति का दिन नहीं है, इसलिए राजनीतिक बात मैं नहीं करूंगा।
कुछ वर्षों में इधर छह।
आपकी भावनाओं का मैं सम्मान करता हूं। Thank you so much Nityanand Rai, MOS home अपनी बात को रखने के लिए। Pleasure having you, thank you so much sir. Nityanand Rai हमारे साथ थे जिन्होंने क्लियर कट बोला माफी मांगनी चाहिए। इतना शर्मनाक बयान है नीतीश कुमार का कि कुछ नहीं कह सकते। मैं शुभराष्ट्रा का रुख करता हूं। शुभराष्ट्रा देश 21वीं सदी में आ गया। 2022 में हम डिजिटल इंडिया की बात कर रहे हैं, लेकिन आज जब मैं इस चर्चा को कर रहा हूं तो मेरा दिल भी रो रहा है कि जहरीली शराब से लोग मारे गए हैं और सीएम बाबू कहते हैं जो पिएगा वो मरेगा, और दूसरे मंत्री एक जनाब कहते हैं समीर महासेठ एक नंबर की दारू नहीं मिल रही है।